हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Xiaomi Mi A3 के Android 11 update के बारे में। दोस्तों, आप सभी को पता है कि जो गूगल का Android 11 update है ये अगस्त में ही स्टेबल update रिलीज़ कर दिया गया और गूगल के डिवाइसेस में मिल गया। और हमें ये लग रहा था कि सितंबर में जो है हमें Android 11 का update मिल जाएगा Mi A3 device में, लेकिन सितंबर में Android 11 नहीं मिला, अक्टूबर में भी नहीं मिला। और हम सोच रहे थे कि नवंबर में जो है हमें डेफिनेटली Android 11 मिल जाएगा, लेकिन नवंबर में भी नहीं मिला Android 11। और दोस्तों, अब तो खबर ये आ रही है कि इस साल में आपको Android 11 जो है अपने Mi A3 device में नहीं मिलने वाला। इसके पीछे का रीज़न दोस्तों ये है कि जो Mi A3 की बीटा टेस्टिंग है वो अभी भी कंप्लीट नहीं हो पाई है, जिसको लेकर Android 11 का स्टेबल update जो है इस साल हमें Mi A3 में नहीं मिलने वाला। Android 11 के स्टेबल update के लिए नए साल का इंतज़ार करना पड़ेगा। तो ये जो है ये बात बहुत ही ख़राब है Mi A3 के लिए कि एक स्टॉक एंड्रॉयड होने के बाद भी इसे जो अपडेट्स है काफ़ी लेट दिए जा रहे हैं। तो ये जो है ये मुझे लगता है कि डिसकंटिन्यू होने की वजह से हो चुका है। Xiaomi ने जो Mi सीरीज जो ए सीरीज जो है डिसकंटिन्यू कर दी है, तो उसको लेकर Xiaomi अब इनके अपडेट्स पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही है और इसीलिए जो अपडेट्स जल्दी आने चाहिए वो अब नहीं मिल रहे हैं। तो दोस्तों, दूसरी खबर ये आ रही है कि Xiaomi का जो Mi A2 Lite device है इसके लिए भी नवंबर का update जो है दिया गया और एक बहुत ही छोटा सा update 6.95 MB का एक बहुत ही छोटा सा update Mi A2 Lite users के लिए दिया गया है। यानी सिर्फ 7 MB का update दिया गया है एक स्टॉक एंड्रॉयड फ़ोन को। अगर ये update नहीं भी दिया होता तो भी चल जाता, क्योंकि 7 MB में फ़ोन में क्या इम्प्रूवमेंट होने वाली है, आप भी ये बात सोच सकते हो। तो दोस्तों, अगर आपके पास Mi A2 Lite phone है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए आपको ये update कितने MB का मिला है। तो दोस्तों, अगर आप अभी भी वेट कर रहे हो Mi A3 के Android 11 के update के लिए कि इस बार हमें Android 11 का update मिल जाएगा, तो ये लगभग कंफर्म हो चुका है कि इस दिसंबर में Android 11 का update Mi A3 users को नहीं मिलने वाला। नया update जो आएगा वो जनवरी में ही आएगा या तो फिर और भी लेट हो सकता है। तो दोस्तों, आपकी क्या राय है मुझे आप कमेंट्स में ज़रूर बताइए। आपको क्या लगता है Xiaomi ये जो कर रही है ये सही है या ये जो फ़ोन डिसकंटिन्यू हो चुके हैं ए सीरीज़ के इसकी वजह से ये सब हो रहा है? आप अपनी राय मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। तो दोस्तों, आज जो वीडियो शूट मैं कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ सेल्फी स्टिक लेकर, क्योंकि ट्राइपॉड की हो चुकी है थोड़ी सी प्रॉब्लम, तो वीडियो में आपको शेकीनेस ज़्यादा देखने को मिल रही होगी, उसके लिए सॉरी। तो दोस्तों, बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। बहुत ही जल्द मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।